गृद मोरिंग जेर श्टुदेंट्स तुड़े वी विल डू ग्रमर पॉर्शन अफ लेसन 11 अलिटल सीड आज हम लेसन 11 अलिटल सीड में ग्रमर पॉर्शन करने वाले हैं Let's start Describing words, adjectives Grammar portion में हम पढ़ेंगे adjectives के बारे में Adjectives का मिनिंग होता है कि ऐसे words जो भी किसी noun के बारे में बताते हैं कि वह noun केसी है Noun के बारे में अगर हमें किसी word से कुछ नो कुछ पता चलता है तो वह word adjective होता है Look at the pictures and read the sentences इन pictures को देखो और नीचे लिखे हुए sentences को पढ़िए यहाँ पर हमें picture दिख रहा है एक flower का The flower is red Flower के सा है? Red है अब इस red से क्या पता चल रहा है कि flower का color कौन सा है तो यहाँ पर red क्या है? एडजेक्टिव है क्योंकि इस red words से हमें पता चलता है कि flower कैसा है Red है Tea is hot Tea means chai Hot means गर्म अब यहाँ पर इस hot words से हमें पता चल रहा है कि Tea केसी है? Tea hot है तो hot क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया Reena is tall Tall means लंबी Reena लंबी है Rita is short और Reeta short है चोटी है यहाँ पर tall और short से पता चलता है कि Reena और Reeta कैसी है? Reena is tall Reena लंबी है Tall means लंबी है Short means चोटी है तो tall and short क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया क्योंकि tall और short बता रहे हैं कि Reena और Reeta कैसी है? The donkey is thin गदा पतला है Thin means पतला सा है The cow is fat Fat means मौटी गाए मौटी है तो thin और fat से पता चलता है कि donkey और cow कैसे हैं? It means thin and fat are adjectives The words in color tell something about the naming words यहाँ पर अभी हमने जो sentences पढ़े हैं इन में color में जो red color के words है यह naming word naming word means noun जिसे donkey, cow, reena, reeta यह क्या है naming words है? nouns हैं तो जो words noun के बारे में कुछ बता रहे हैं वह क्या है? adjectives They describe the naming words यह words naming words को describe करते हैं उनके बारे में बताते हैं They are called describing words और adjectives तो ऐसे words को adjectives या फिर describing words कहा जाता हैं describing words क्यों कहते हैं? क्योंकि वह words noun को describe करते हैं noun के बारे में बताते हैं इसलिए describing words Now look at the pictures इन pictures को देखिए and feel in the blanks to describe them और फिर यहाँ पर इस blank को feel करिए ताकि sentence complete हो जाए और हम इन pictures को describe कर सके अगर हम फिर्स्ट पिच्चर में देखें यहाँ पर एक mouse है और एक elephant है mouse छोटा सा है, small है और elephant big, बहुत बड़ा है small है और big है अगर हम sentence की बात करें तो the elephant is elephant के सा है big तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे big but लेकिन the mouse is लेकिन mouse के सा है small तो हम यहाँ पर लिखेंगे small तो अब हमारा sentence complete हो गया है the elephant is big elephant बहुत बड़ा है but the mouse is small लेकिन mouse छोटा सा है सही है हमारा sentence next यहाँ पर हमें एक boy दिख रहा है जिसके मूँ के अंदर thermometer है कुछ पैडिसिस रखी हुई है तो thermometer का use हम कप करते है medicines का use कप करते है जब हम बीमार होते हैं और बीमार को कहा जाता है sick the boy is sick boy बीमार है यहाँ पर अब हमारा ये वाला question complete हो गया है second question take the words that describe the things नीचे कुछ sentence लिखे हुए कुछ words लिखे हुए है इन words पे से आपको उस word को tick करना है जो की इस picture को describe कर सके जिससे first के अगर अंदर हम बात करे a red और pink flower तो यह flower का हमें color देखना होगा flower का color क्या है red color है या फिर pink color है तो जो भी flower का color है हमें उस color की उपर tick करना है a big, small, leaf या पत्ती छोटी है या बड़ी है उस की उपर हमें आपर tick करना है अगर बड़ी है तो big, छोटी है तो small third a yellow, green, parrot अब हमें या देखना होगा कि इस parrot का color क्या है yellow color है या फिर green color है अगर yellow है तो yellow पर tick करें green है तो green पर tick करें okay, it is in your homework झाल से आजूर आपबाजी तो करेंगी दोस्ती घड़ी है याड़ी है वाल